दोस्तों, बिहार पुलिस दरोगा को लेकर जो है बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बिहार पुलिस में जो है दरोगा की वैकेंसी आने वाली है सब इंस्पेक्टर की, जिसको हम एसआई बोलते हैं। और इसमें कितने पद होने वाले हैं, कब से फॉर्म भरने की संभावनाएं हैं, इसके एग्जाम कब होंगे, ये जो है इसका बिगुल आ चुका है, मतलब जो है अपडेट आ चुका है और बहुत बड़ा अपडेट है। मैं आपको जो है न्यूज़ पेपर की कटिंग भी दिखाऊंगा, साथ ही साथ न्यूज आर्टिकल जो ऑनलाइन छपते हैं उसकी भी जानकारी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आइए फ्रेंड जानते हैं कि क्या कुछ अपडेट निकल के आ रहा है बिहार पुलिस दरोगा के लेकर। देखिए, ये अपडेट आपके लिए जानना उतना ही महत्वपूर्ण है जितने आप महत्वपूर्ण से जो है इस वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपका एग्जाम का भी शेड्यूल जो है ओवरऑल आ चुका है। तो आइए जानते हैं क्या कुछ अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है। देखिए फ्रेंड्स, एक न्यूज आर्टिकल के माध्यम से मैं बता रहा हूँ, बिहार पुलिस में जल्द निकलेगी बारह सौ पचहत्तर दरोगा की बहाली। और यहाँ पे देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि बिहार पुलिस में दरोगा पुलिस अवर निरीक्षक के बारह सौ पचहत्तर पदों पर नियुक्ति को लेकर जल्द विज्ञापन निकाले जाने के आसार दिख रहे हैं। यह मामला पिछले पांच महीने से रोस्टर क्लियरेंस को लेकर फंसा हुआ था, लेकिन अब जो है तकनीकी बाधाओं को दूर करते हुए इस माह रोस्टर क्लियर होने की पूरी उम्मीद यहाँ पे बताई जा रही है। अब यहाँ बोला जा रहा है कि इसके साथ ही अक्टूबर माह में विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। नवंबर से दिसंबर में परीक्षा लिए जाने की संभावनाएं जताई जा रही है। बिहार पुलिस के एडीजी मुख्यालय जेएस गंगवार ने कहा कि इस संबंध में प्रक्रिया चल रही है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक दरोगा बहाली को लेकर जो है पहले तैयार किए गए रोस्टर में दिव्यांगों को आरक्षण का प्रावधान किया गया था, लेकिन पुलिस बहाली में इसका प्रावधान नहीं होने की वजह से रोस्टर को संशोधित करते हुए दिव्यांगों के लिए अलग से स्टेनो एएसआई पद का सृजन करते हुए बहाली निकालने पर विचार किया जा रहा है। यानी एक और वैकेंसी आ सकती है जो एसआई स्टेनो की होती है, स्टेनोग्राफर, उसकी वैकेंसी यहाँ पे आ सकती है। यहाँ पे देखिए जिक्र किया गया है और बोला गया कि रोस्टर क्लियरेंस के बाद इसे बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग को भेजा जाएगा, जहां से विज्ञापन जारी होगा। इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे सिपाहियों के भर्ती के बाद बारह सौ पचहत्तर दरोगा की बहाली को लेकर विज्ञापन की प्रक्रिया शुरू की जानी थी। वर्तमान में इतना सिपाही भर्ती को लेकर आवेदन प्रक्रिया खत्म हो गई है, लिखित परीक्षा की तिथि भी तय हो गया है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे जो है बताया जा रहा है कि अक्टूबर माह में जो है आपका जो है मतलब नोटिफिकेशन आ जाएगा, क्योंकि रोस्टर क्लियरेंस में थोड़ा सी जानकारी बाकी थी तो भी जो है रोस्टर क्लियरेंस हो चुका है, जो भी तकनीकी प्रॉब्लम थी वो भी जो है सॉर्ट आउट कर लिया गया है। और नवंबर और दिसंबर में हम मान चले नवंबर दिसंबर नहीं, लेकिन जनवरी में तो आप मान चले इसका जो है रिटर्न एग्जाम ले लिया जाएगा, जो प्री एग्जाम है वो कंडक्ट कर लिए जाएंगे, उसकी वजह से मेंस होगा, फिर आपका फिजिकल हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे बड़ी अपडेट ये निकल के आ रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जल्द ही इतना और पुलिसकर्मी को उच्चतर प्रभार दिया जाएगा, इतना प्रमोशन भी यहाँ पे किया जा रहा है। एडीजी ने जानकारी दिया, कहा 200 इंस्पेक्टर जल्द ही बनेंगे डीएसपी। तो ये भी इसका अपडेट यहाँ पे, मतलब जो लोग हैं पहले से कार्यरत हैं उनको प्रमोशन भी यहाँ पे किया जा रहा है। और अभी हाल ही में देखिए ग्यारह सौ अड़सठ दरोगा बने इंस्पेक्टर, मतलब जो ऑलरेडी ग्यारह सौ अड़सठ पदों पे जो लोग दरोगा पे काम कर रहे थे, दरोगा के पोस्ट पे, उनको जो है प्रमोशन दिया गया है और इंस्पेक्टर जो है बना दिया गया। आप लोग न्यूज जरूर देखे होंगे, काफी सारे लोग जो है ट्विटर पे या फेसबुक पे जो है डाल रहे हैं कि ये दरोगा साहब को जो है पदोन्नति मिलने पर काफी सारी शुभकामनाएं, बधाई, इनको इंस्पेक्टर बना दिया गया है। तो ऐसा आप लोग जरूर न्यूज देख पा रहे होंगे। तो ये अपडेट है। और यहाँ पे जो वैकेंसी आ रही है वो बारह सौ पचहत्तर आ रही है। और मान के चलिए अक्टूबर में ये लोग बोल रहे हैं, तो अगर डिले वगैरह होगा तो अक्टूबर के लास्ट मंथ में जो है, मतलब लास्ट वीक में जो है, अक्टूबर महीने के लास्ट वीक में आने की संभावना है, नहीं तो नवंबर में हर हाल विज्ञापन जारी होना ही होना है। अब देखिए सेम जानकारी जो है हिंदुस्तान लाइव में भी यहाँ पे छापी गई है कि बारह सौ पचहत्तर दरोगा की भर्ती जो है बड़ा अपडेट आ चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेम जानकारी यहाँ पे भी जो है जानकारी यहाँ पे दिया गया, जो पांच महीने से रोस्टर क्लियरेंस में फंसा हुआ था, लेकिन तकनीकी बाधाओं को दूर करते हुए इस माह रोस्टर क्लियर होने की पूरी उम्मीद है। अगर इस माह रोस्टर क्लियर हो जाएगा तो फिर ये लोग जो है BPSSC Bihar police SI vacancy को जो है ये लोग दे देंगे और फिर वो जो है क्या करेगा, कंडक्ट कराएगा। तो यहाँ पे देखिए Bihar police subordinate service commission जो इसका एग्जाम लेती है, जब भी नोटिफिकेशन आएगा यहीं से जो है आपको नोटिफिकेशन जारी होते हैं और यही जो है कमीशन आपका एग्जाम कंडक्ट करती है रिटन एग्जाम का। तो I hope आप लोग समझे होंगे इस वैकेंसी को लेकर। और साथ ही साथ बता दूं दैनिक Jagaran में भी इसकी सेम जानकारी यहाँ पे छापी गई थी। Jagaran वाले Jagaran डॉट कॉम पे जल्द शुरू होगी बारह सौ पचहत्तर दरोगा बहाली की प्रक्रिया, अंतिम चरण में है एक काम। एक काम कौन सा, तो जो रोस्टर क्लियरेंस है वही अंतिम चरण में है। रोस्टर क्लियर होने के बाद से फ्रेंड्स आपकी जो है बहाली का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और उसके बाद से फ्रेंड्स आपका जो है आवेदन भी शुरू हो जाएगा। जैसे आवेदन शुरू होगा फुल नोटिफिकेशन आएगा, सारी इंफॉर्मेशन आपको जो है इस चैनल के माध्यम से उपलब्ध करा दी जाएगी। Telegram पे फ्रेंड्स आप लोग जुड़ जाइए, Telegram पे काफी सारे बच्चे जुड़े हुए हैं और आप लोग भी जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि वहां पे मैं जो है छोटे-छोटे नोटिफिकेशन को, छोटे-छोटे पेपर कटिंग को मैं शेयर करते रहता हूं, जिसके माध्यम से मैं यूट्यूब के माध्यम से वीडियो नहीं बना पाता हूं, तो मैं क्या करता हूं वहां पे शेयर कर देता हूं, ताकि आप लोग जो है कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अपडेट से वंचित न रहे। I hope आप लोग समझे होंगे। Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे कोई अपडेट आएगा आपको जो है इस चैनल के माध्यम से अपडेट दिया जाएगा। ये मैंने इसलिए बताया फ्रेंड्स कि जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो थोड़ा मन लगा के पढ़े, थोड़ा अच्छे से तैयारी करें, क्योंकि अब आपके पास बहुत ही कम समय है। आप देख रहे हैं सितंबर चल रहा है, सितंबर में आपका और भी दस दिन बचा हुआ है, दस से पंद्रह दिन। अब अक्टूबर आएगा, अक्टूबर में वैकेंसी आ ही रही है, अक्टूबर लास्ट में आए या फर्स्ट में आए, और नवंबर में आपका एग्जाम नवंबर दिसंबर में कंडक्ट हो ही जाएगा। तो आपके पास दो से तीन महीना और समय बचा हुआ है। जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप लोग अपना जो है कोर्स को कंप्लीट करिए और प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। I hope आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।